बहुत बहुत धन्यवाद कल हमने बीम रूप में शिपका बढ़न किया था और कहते हैं कि भगवान शिपका जो बढ़न है अगर आप भीम रूप में करते हैं तो ये एक तो अकास हूँ कि मूर्ति की अराधना है और इस अराधना से आपके जो तामसिक गुन है वह दूर हो जाता है तामसिक गुन समझना बहुत जोरूरी है बहुत सारे जीवन में हमारी बहुत सारी कटनाई है बहुत सारी नाकारात्मकता है जो हमारे तामसिक गुन से आता है और सच कहिए तो अगर आपके जीवन में तामसिक गुन रहेगा तो ना आप प्रभु का भजन कर पाएंगे ना आप अध्यात्म की ओर जा पाएंगे आप कहीं भी आगे नहीं बढ़ सकते आपके जीवन में किसी चीज़ की स्विकृती नहीं हो सकती नहीं किसी चीज़ का एक्सेप्टेंस नहीं हो सकता जिस ब्यक्ति के में तामसी प्रकृती के गुन की प्रधानता हो जाती है जिसके अनुसार वो क्या करता है वो जी प्रोध करता है कोई नीच प्रभृती का उसमें बसी बहुत हो जाता है नीच आचरन करता है वो सोचता है कि हमारे जीवन में बहुत ही सुख उत्पन्न हो रहा है, वह उस सुख का एहसास करता है, नींद और आलत से के सुख का एहसास करता है, आ बड़ा अच्छा नींद आया, ओ बहुत अच्छा आज तो बड़े देर तक सोया रहा, बड़ा मज़ा आगे, ये जो एह सास है, इसी को हम कहते हैं तामसिक सुख, जब आप जीवन में सत्य प्रविर्ति, यानी सत्य को जुखलाने की प्रविर्ति करने लगते हैं, जो भी सत्य है, उसको जुखलाना शुरू कर देते हैं, या फिर आप देखेंगे कि काफी बार आप अंद विस्वास की और जाने लगते हैं कोई कहेगा कि कहीं कुछ हो रहा है ये कर लो तो इससे ठीक हो जाएगा पांच रुपे का कुछ परसाद चढ़ा लो तो इससे आपका जीवन बदल जाएगा तो आप वो अंद्रविस्वास की उड़ जाते हैं पसु हिंसा करने लगते हैं लोग मोह अहंकार ये आना सुरू होता है तो लगता है कि आपके जीवन का जो तामस कर्म है वह बढ़ जाता है तामसिक कर्म बढ़ता है और राम तरित्र मानस में अगर देखें तो बहुत सारे जो तामसिक गुन को दूर करना या तामसिक गुन को समझने के बहुत सारे दोहे हैं और राम तरित कर्म बचन मंत्र दिड़ एहा मतलब आप इस सरीर में अगर तामस गुन होगा तो भजन नहीं हो सकता है क्योंकि तामस गुन जो है आपके मन बचन और कर्म से दिड़ निश्चे होकर वो अंदर बैठावा कि मैं आपसे निकलूंगा ही नहीं तामस कर्म जो है तामस जो सोच ह वो इतना दिड़ निश्चे हो जाता है कि इस सरीर को लेकर आप कोई भी मंत्र कर्म कोई भजन किर्टन कुछ भी नहीं कर सकते हैं एक और है काग भुसुंडी जी बड़े अच्छे उन्होंने अपने हमेशा जहां भी काग भुसुंडी जी का सनातंधर में कोई भी किताब में कोई भी पुरान में अगर आप बाक्चित करते हैं तो वो पुर्व जन्म की कथा जो कली की महमा है उसके बारे में वो करते हैं तो उन्होंने भी एक बड़े अच्छे से कहा है कि जब ये कल्यूग आएगा इसमें कहा है कि सुनू खगेस कली कपट हट दंब द्वेस प पाखंड मान मोग ये सब काम जो है इससे पुरा कल्यूग व्याप्त हो जाएगा जैसे ही कल्यूग आएगा आप देखेंगे कि इसमें ये सारा काम क्रोड लोग ये सब भरता जाएगा तो फिर क्या करना चाहिए उसमें कहते हैं कि मनुष्य जब तप यग ब्रत दान आदी सब चीज अगर तामसी भाव से करने लगेंगे कि कोई बात नी हम तो काम प्रोद करी रहें जो आपका तामसी कर्म है तामसी भाव है वो है उसके साथ साथ चलो भगवान की भी आराधना कर लेते हैं उससे भी है हम पूजा पाठ करना शुरू कर देते हैं हम ध्यान लगाना शुरू कर देते हैं हम बजन करना शुरू कर देते हैं तो उसमें बड़े अच्छे से कहा है कि अगर आप तामसी भाव से अगर कुछ भी करेंगे दान धर्म ब्रत याग कुछ भी करेंगे तो बड़ा ही जीवन कठीन हो जाता है वैसे अगर हम कहें कि इस ब्हुतिक जीवन में टीनोही गुन बहुत जोर रही है सत्यवन रजस्गुन और समस्ट के बिना हमारा जीवन नहीं चल सकता है आप even कि कोई भी अनू परमाणू किसी भी चीज को ले ले लिज prinat carbon का बिना उर्जा का और एक खास तीनिया का उसका कोई मोथ तो नहीं अगर मैं argument रहा हूँ और आवाज में कमपन है तभी तो आप जो ध्वनी की उर्जा वो आप तक पहुंच रही है अगर मैं बहुती फास्ट बोलू इस्थिरता नहीं हो तो फिर क्या होगा इस बोलने का भी कोई आयाम नहीं रहेगा इस प्रकार से अगर हम देखें ये तीन तत्व जो ह जाएगा तो अगर आपके अंदर सिर्फ और सिर्फ सत्व गुन होगा तो आप एक पल के लिए भी बचे नहीं रहेंगे आप में इतना कमपन होगा आप इतना साथिक हो जाएंगे आप खत्म हो जाएंगे अगर सिर्फ रजस गुन हो जाए तो भी आपका काम नहीं होगा और सिर्फ तमस गुन हो जाए तो आप हर समय में सोते रहेंगे इसी लिए हर चीज में ये तीन गुन मौझूद होना है और बड़े अच्छा है तो सिर्फ सवाल यह है कि आप इन तीनों को कितनी माक्त्रा में मिलाते हैं अपने जीवन में इस तीनों गुन को कितनी-कितनी माक्षा में मिला करने चल सकते हैं तो जो तामसिक प्रविर्ती है वहां से हम सात्विक प्रविर्ती की ओर जाने का मतलब है कि आपका जो ये सरीर है उस्थूल सरीर है आपका मांसिक सरीर है आपका भावनात्मत सरीर है आपका उर्जा का सरीर है इन सब को स्वक्ष करना होगा अगर आप इसे स्वक्ष कर दें तो क्या होगा आप इसी सरीर से इसी मांसिक सरीर से इसी वाबनात्मक सरीर से इसी उर्जा सरीर से हर चीज को आरपार देखने लगेंगे हर चीज को पारदर्सिता के साथ आप समझने लगें आपके जो भीतर मौजूद जो स्रिष्टी का स्रोत है कि आप कैसे चल रहा आपका जीबन, क्या चीज चल रहा, क्या होने बाला है, कैसा होने बाला है आप उसको भी देखने से नहीं चुकेंगे फिलाल आप इतना अपारदर्सी है, इतना दुन्दला है आपके अंदर कि आप उसे आरपार नहीं देख सकते हैं शरीर एक ऐसा दिबार बन गया है, कि हर चीज को रास्ता, हर चीज में हमारा रास्ता रोपता है इतना अधुत चीज, स्रिष्टी का स्रोत यहां इस सरीर के भीतर मवजूद है लेकिन यह जो दिबार का रास्ता है, वो रोप देता है उसको चूंकि इतनी दुन्दली है कि हम उसको देख ही नहीं पाते इतना कठिन है, इतना मोटा परत जम चुका है कि हम उसको देख ही नहीं पाते तो इसका साफ करने का समय कभी भी आ सकता आप जो भी हम लोग ध्यान, यग, जो भी हम करते हैं जो भी हम चिंतन करते हैं, प्रात्ना करते हैं इसको हमारे तामसिक गुन से हमें सात्विक गुन की तरफ हम अपने ये जो स्थूल सरीर है, आपका जो मानसिक सरीर है, आपकी जो भावना है, आपकी जो उर्जा है उसको साफ करते हैं, बरना सिर्फ क्या होगा कि आप एक दिवार बनकर रह जाएंगे और आपके अंदर कौन रहता है, आपके अंदर क्या निवास करता है, उसको भी नहीं जान पाएंगे तो अध्यात में जो है, जो अध्यात में यानि जो भी कर्म करते हैं, धर्म करते हैं जो भी धार्मिक कर्म या धर्म का जो सिध्धानत है, अगर इसकी और स्विक्रिति है हमारे जीवन में, कि हम इसको स्विकार नहीं करते हैं, अगर हम कोई भी काम कर रहे हैं, उसको हम तामसिक भाव से कर रहे हैं, उसको स्विकार नहीं कर रहे हैं, हमको उस काम करने में मन तो को और स्विक्रिती के कारण अगर हम अपने जीवन को चला रहे हैं और स्विक्रिती के कारण हम अपने जीवन को कर रहे हैं तो हमारे जीवन में पुर्णता नाकारात्मक पुन बढ़ जाता है इसी लिए जब भी कोई भी काम करते हैं उसको पुर्णता स्विकार कीजिए चा आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब आप पूरी तरह से नाकारात्मक हो गए तो कोई भी अध्यात्मिक कर्ण करिए उसको अंधे कीमत कीजिए उसको आप हमेशा उसको बड़े अच्छे से उसमें लीन होकर आप अगर उसको करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगा तो तामस का अगर तामस के द्वारा बिरोध किया जाए अगर गुस्से को गुस्से के द्वारा बिरोध किया जाए तो क्या होगा करते हैं कि आग में घी डालना तो पूरा भड़त जाएगा पूरी कावानी तो इसका प्रतिरोध जो है हम रजस के माध्यम से भी कर सकते हैं इसका प्र जहात्मिक प्रकार से अगर हम इसको परवर्थिफ कर सकते मुस्किल तो है मैं जो कह रहा हूँ यह इतना आसान नहीं है मुस्किल तो है लेकिन एक आपको चिंतन लाना होगा आपके अंदर एक दर्शन आपकी खुद की अपनी फिलोसफी एक क्रियेट करनी होगी कि हमें सही क करना है अपने जीवन को आगे ले जाना है तभी हम इसको आगे बढ़ा सकते हैं जो हमारी जो एक चिंतन है जो चीज हम लोग बाचीत करते हैं सचेतन में विचार के माद्यम से वह एक दिव्य प्रसाद है अगर आप इस चिंतन को समझ पाते हैं तो आपका जो भी अभुज पहली है जो पहली आप सुल्जा नहीं पाया है उसको खुद अपने आप में जीवन में सुल्जा सकते हैं तो आज के लिए मैं इतना ही कहूंगा बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत दन्यवाद